हेलो बच्चों, आज आप लोगों से एक इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन्फॉर्मेशन। इन्फॉर्मेशन ये है कि आप Class 9 से मूव हो गए हो कहाँ, Class 10th में, और अगले साल क्या दोगे, बोर्ड एग्जाम। और बोर्ड एग्जाम का कोई नॉलेज नहीं है क्योंकि ये आपका पहला बोर्ड होगा, ठीक है। तो बोर्ड एग्जाम को अच्छा कैसे करें और परफॉर्म हम अच्छा कैसे करें, तो उसका सबसे अच्छा चीज होता है PYQ book. PYQ book ही क्यों? क्योंकि PYQ book आपको ये चीजें बता देगा कि किस किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, पैटर्न कैसा होता है, लेबल कैसा होता है, क्योंकि PYQ CBSE का क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन होगा और वो आपको अच्छे से कौन बताएगा, तो PYQ ही। तो आपके मन में जो भी डर है वो सारा डाउट क्लियर होता है PYQ से, क्योंकि बहुत सारे बुक्स अगर बना लिए, जैसे आपके पास जो भी साइट्स बुक है उससे आपने पढ़ लिया, लेकिन वहां से ये नहीं पता चलता क्या इन पे हम ट्रस्ट करें। जैसे आप लोग टीचर्स पे ट्रस्ट करते हैं कि सर ने जो बोला वो एकदम आएगा, क्योंकि सर बोल रहे तो आएगा, ठीक है। लेकिन उसी प्रकार बुक से जब करेंगे ना, मतलब PYQ question जब देखेंगे तो भी हमारा जो आत्मविश्वास है वो बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि इससे पता चलेगा कि सीबीएसई इस टाइप का क्वेश्चन पूछा है तो हमारे लिए भी उसी टाइप का क्वेश्चन पूछेगा। तो मेरे पास एक चीज है, पहले मैं बुक दिखाऊं बाद में, पहले चीजें क्या बताता हूं। Best PYQ book for class 10th, बहुत अच्छा किताब होगा या बेस्ट PYQ book होगा किसके लिए, Class 10th के लिए, और Honest Review होगा हमारा इस बुक के ऊपर, और बोर्ड एग्जाम 2025 के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। ये किताब है आपका काफी जाना माना चीजें, PW, ठीक है, फिजिक्स वाला। यहाँ पे आपका Class 10th के लिए होगा और पास्ट 10 ईयर सॉल्व पेपर होगा 2024 से लेके 2015, मतलब 2015 से लेके 2024 तक का क्वेश्चंस होगा। दिल्ली का भी क्वेश्चंस होगा, आउटसाइड दिल्ली का भी क्वेश्चंस होगा, साइंस होगा, सोशल साइंस होगा, मैथमेटिक्स होगा और इंग्लिश भी होगा, और भी बहुत सारा चीजें मैं अच्छे से लेके आया हूँ सारा चीज। पीछे देखिएगा तो इनके क्वेश्चंस बैंक भी आने वाले हैं जल्द, वो आ जाएगा। और पिछले साल का ये सैंपल पेपर है, तो इस बार भी इशू होगा ही सैंपल पेपर। तो ये सारे बाई करके आप अपने बोर्ड एग्जाम में मचा सकते हो, अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। तो ये बुक है आपका 2025 एग्जामिनेशन के लिए और पास्ट 10 ईयर का सॉल्व पेपर होगा। इस बुक की खासियत क्या है सर, ये बुक क्यों खरीदे, मार्केट में तो और भी बहुत सारी बुक्स हैं। तो चलिए कुछ आपको चीजें बताते हैं यही बुक क्यों खरीदें, क्यों, वही जो है ना वो आपका क्लियर हो जाए। सबसे पहले chapter wise weightage and the trend analysis of CBSE past 5 year paper. सबसे पहले क्या किया गया है, जो भी चैप्टर है, जैसे ये साइंस का दिया हुआ है, हर चैप्टर का है, सारे का नहीं लेके आया, सिर्फ साइंस का है, बाकी जो चार सब, तीन सब्जेक्ट और बच गए उसको खुद से बुक में देखना होगा आपको। तो यहाँ पे चैप्टर वाइज वेटेज है और ट्रेंड एनालिसिस, मतलब किससे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं पिछले 5 सालों में, वो चीजें भी दिया हुआ है एक्सपर्ट के द्वारा। तो chemical reaction and equation Delhi में 5 मार्क्स का क्वेश्चन आया था 2020 में, और आउटसाइड दिल्ली में 7 मार्क्स का क्वेश्चन आया था। 2021 में एग्जाम नहीं हुआ था ड्यू टू कोविड, और 2022 में फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म हो गया था तो उसमें भी नहीं आया था क्योंकि ये एमसीक्यू क्वेश्चंस थे। 2023 में देखिएगा तो दिल्ली में आपका 8 मार्क्स का क्वेश्चन आ गया था, आउटसाइड दिल्ली से 6 मार्क्स का, और 2024 में दिल्ली से भी 7, आउटसाइड दिल्ली से भी 7, तो एंड सो ऑन सारे चैप्टर का वेटेज दिया हुआ है किससे कितना है। जैसे मैं एक चीजें बताऊं आपको, ह्यूमन आई, ठीक है, 2020 में सिर्फ कितने नंबर का आया था, तीन नंबर का, और आउटसाइड दिल्ली में चार नंबर का, इन दोनों में तो आया नहीं। 2023 में मात्र दो नंबर का क्वेश्चन आया, सिर्फ दो नंबर का दिल्ली वाले में, और आउटसाइड दिल्ली में पांच। और इस बार 2024 का जो एग्जाम हुआ है उसमें सिर्फ और सिर्फ दो नंबर का ही क्वेश्चन आया है। मतलब कैसे पढ़ना है आपको, कौन से चैप्टर में ज्यादा समय देना है, वो आपको ये बता देगा, ठीक है। ये चैप्टर, हर चैप्टर का एनालिसिस करके दिया हुआ है कि किस चैप्टर पे ज्यादा मेहनत करना है, किससे ज्यादा मार्क्स का क्वेश्चन आता है, वो आपको ये चार्ट बता देगा पिछले पांच साल का। नेक्स्ट और खासियत बताया जाए तो दूसरा खासियत क्या है, मैथमेटिक्स के लिए भी, सॉरी मैथमेटिक्स के लिए भी लेके आए हैं, तो ये भी है सारा सारा चैप्टर जो भी आपको चौदह चैप्टर पढ़ना है वो सारे का, दिल्ली, आउटसाइड दिल्ली, फिर इधर दिल्ली, आउटसाइड दिल्ली, सारे एग्जाम का पांच साल का दिया हुआ है। और नीचे स्टार करके दिया हुआ था marks allotment mention above the chapter wise and include the internal choice questions as well. मतलब यहाँ पे आपका इंटरनल चॉइस क्वेश्चंस भी है, क्योंकि ऑप्शनल होता है ना, ऑप्शन दो, मतलब क्वेश्चन नंबर वन में या तो ये बनाओ और करके या तो ये बनाओ, तो ये दोनों का ही भी दिया हुआ है, दोनों मिला के दिया हुआ है सारा चीजें, ठीक है। तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, मैथ्स का भी हो गया। उसके बाद क्वेश्चन टाइपोलॉजी, क्वेश्चन टाइपोलॉजी क्या होता है, तो पहले साइंस का, जैसे यहाँ पे किस चीज से कितना क्वेश्चन आया था, जैसे 2024 में देखा जाए तो एमसीक्यू 16 मार्क्स के, असर्शन रीजन 4 मार्क्स के, very short answer 2 marks question 6, short answer type question 7, long answer type question 3, case base 3। 2023 same pattern था, कोई चेंजेस नहीं। 2022 में टर्म वन टर्म टू हुआ था, तो टर्म वन में एमसीक्यू था, टर्म टू में एमसीक्यू नहीं था, तो एमसीक्यू असर्शन रीजन नहीं होगा। सात छः जीरो और दो केस बेस्ड क्वेश्चंस थे। तो किस प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे, कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे, वो भी आपका इस बुक में मेंशन किया हुआ है। एग्जाम नहीं हुआ था और एमसीक्यू और वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन सिर्फ कुछ ही एग्जाम में पूछा गया था, जहां जहां स्टार होगा, ठीक है। नेक्स्ट मैथमेटिक्स के लिए भी वही सेम चीज है। 2024 में 18 एमसीक्यू था, असर्शन रीजन दो था, वेरी शॉर्ट आंसर टाइप 5, फिर उसके बाद शॉर्ट आंसर टाइप 6 और लॉन्ग आंसर 4 और केस बेस्ड 3। 2023 में सेम पैटर्न था और नीचे के पैटर्न थोड़े अलग थे। तो किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ये भी दिया हुआ है। उसके बाद क्वेश्चन पेपर अगर देखोगे तो आपको बुक में इस तरीके का दिखेगा। 2024 Delhi CBSE solve paper, solve मतलब आपको जो भी क्वेश्चन दिया हुआ है, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको क्वेश्चन मिल गया, आंसर कहां से मिले, तो आंसर के लिए भी दिया हुआ है। तो पहले क्वेश्चन पेपर आपको इस तरीके से मिल जाएगा हर साल का, 2024 से 2015 तक का। उसके बाद हर चैप्टर का आपको, ये आपका आउटसाइड दिल्ली है, ये देख लो, ये दिल्ली का पेपर है, ये आपका किस बोर्ड का है, दिल्ली बोर्ड का है, और ये आपके आउटसाइड दिल्ली का है, ठीक है। यहाँ आउटसाइड दिल्ली लिख के देगा, आउट दिल्ली है तो दिल्ली लिख के, आउटसाइड दिल्ली है तो आउटसाइड दिल्ली। फिर उसके बाद हर चैप्टर का एक्सप्लेनेशन, मतलब क्वेश्चन नंबर वन एक्सप्लेन किया हुआ, question number two explain, question number three four five and so on, सारे क्वेश्चंस को क्या कर दिया गया है, एक्सप्लेनेशन भी किया हुआ है, मतलब एक्सप्लेन किया हुआ है। तो आपको हर चैप्टर का सॉरी हर ईयर का जो पेपर होगा वो एक्सप्लेन भी किया हुआ है, तो एक्सप्लेनेशन हर का मिल जाएगा आपको, सब मिल जाएगा, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। और साथ में एक चीज़ और मैंने इस बुक में देखा है क्या, कि जो क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस होगा, जैसे मान लो 2020 में जो एग्जाम हुआ ठीक है। उसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आउट ऑफ सिलेबस हैं, तो उसको भी मेंशन करके दिया गया है ओएस से लिख के, ठीक है, OS out, out of syllabus, OS out of syllabus से मेंशन किया हो, तो आपको ये कंफ्यूजन नहीं होगा कि कौन सा सिलेबस में है और कौन सा सिलेबस में नहीं है। मतलब जो बुक में है वो पढ़ना है, जो बुक में नहीं है वो नहीं पढ़ना है। तो बात खत्म, बस इतना ही इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करना था। और इस बुक के रिगार्डिंग फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं कि क्या कंफ्यूजन है, मैं बता दूंगा। और इसका बाय लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा, तो आप वहां से भी जाके बाई कर सकते हो, या फिर आप PWSTORE से भी जाके बाई कर सकते हो। अमेजन फ्लिपकार्ट पे भी अवेलेबल है, आप वहां से भी बाई कर सकते हो। कहीं से बाई करो, बस बाई करो और अपने बोर्ड एग्जाम को रॉक ऑन करो, ठीक है। तो यही छोटी सी इंफॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। तब तक पढ़ते रहो, मस्त रहो।